नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और आज हम बात करेंगे एक और लेटेस्ट मॉडल की। 2023 का लेटेस्ट मॉडल ये होने वाला है और हम हर बार आपको लेटेस्ट मॉडल की पूरे फीचर्स की जानकारी देने देते हैं। और आज फिर आपके लिए लेकर आए हैं भाई एक और powertrac की ओर से आने वाला powertrac का euro next मॉडल, जो कि बावन एचपी का ट्रैक्टर है दोस्तों। और इस ट्रैक्टर की प्राइस जो होने वाली है दोस्तों साढ़े नौ लाख रुपए से दस लाख के आसपास होने वाली है। फोर व्हील ड्राइव ट्रैक्टर होने वाला है और इस ट्रैक्टर को दोस्तों आप लोन पर भी ले सकते हैं और सारी डिटेल्स हम इस ट्रैक्टर की देने वाले हैं इस वीडियो में, तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बात कर लें इस ट्रैक्टर की प्राइस की, तो इस ट्रैक्टर की प्राइस जो है दोस्तों नौ लाख रुपए से लेके साढ़े नौ लाख दस लाख के आसपास रहने वाली है और स्टेट वाइज इसकी प्राइस ऊपर नीचे हो सकती है। इसको आप लोन पर भी ले सकते हैं। आप जैसे दो लाख रुपए या एक लाख रुपए जमा कर कर इस ट्रैक्टर को ले सकते हैं। और इस ट्रैक्टर में जो है डॉक्यूमेंट्स जो लगने वाले हैं वो बता देता हूँ आपको। पहला आपका ज़मीन का प्रूफ लगेगा यदि आप किसान हैं तो, और दूसरा आपका एड्रेस प्रूफ लगेगा, आधार कार्ड लग जाएगा जिसमें वोटर आईडी मान लो, ड्राइविंग लाइसेंस मान लो, और तीन महीने की बैंक की स्टेटमेंट इसमें लग जाती है। अब इस ट्रैक्टर पर लगने वाले लोन इंटरेस्ट की बात करें तो दोस्तों अगर आप इस ट्रैक्टर को फाइनेंस कराते हो एसबीआई के द्वारा तो इसमें आपको मिलेगा नौ परसेंट का, नौ परसेंट की आपको इंस्टेंट इंस्टेंट रेट मिलेगी, यानी ब्याज लगेगा आपका। और दोस्तों अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा से कराते हैं तो बारह दशमलव पच्चीस परसेंट का आपका ब्याज लगने वाला है। और आईसीआई से कराओगे तो इस ट्रैक्टर में जो है सोलह परसेंट सबसे ज़्यादा आईसीआई की इंटरेस्ट रेट है दोस्तों। ज़्यादातर हो सके इस ट्रैक्टर को एसबीआई बैंक से कराइए। और यदि आप और किसी अदर टैक्स बैंक से कराते हो तो सभी बैंकों की अलग अलग अपनी इंटरेस्ट रेट रेट होती है। और इस ट्रैक्टर की दोस्तों डाउन पेमेंट आप मिनिमम इस ट्रैक्टर को डेढ़ लाख रुपये जमा करके या दो लाख रुपये जमा करके इस ट्रैक्टर को आप ले सकते हो। तो दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, ट्रैक्टर बावन एचपी की कैटेगरी का है। समथिंग समथिंग ये ट्रैक्टर आपको लोन करा के तेरह या चौदह लाख का पड़ जाएगा। और देखें आप ट्रैक्टर को तो ट्रैक्टर सामने से बहुत शानदार लग रहा है। दो प्रोजेक्टर लाइटें आपको देखने को मिल जाती है। euro next की बैजिंग दोस्तों आपको बहुत बढ़िया फिनिशिंग के साथ मिल जाती है। रेड एंड क्रोम फिनिश में आपको जो है euro next की बैजिंग मिल जाती है। ट्रैक्टर को सामने से देखें तो बहुत ज़बरदस्त लुक लग रहा है। चार चार लाइटें माथे पर दिख रही है आपको। दो हेलोजन हेडलाइटें साइड में मिलेगी। ये आपको स्कॉट का लोगो मिल जाता है, क्रोम फिनिश में डिजाइन मिल जाती है, नंबर प्लेट के लिए स्पेस मिल जाता है। और दूसरी हेलोजन लाइट को आप देखें तो यहाँ पर आपको जो है एलईडी की डिजाइन दी गई है, यानी जब हेलोजन लाइट जलेगी आपकी, यदि आप नहीं जला सकते तो ये एलईडी लाइट आपकी डिजाइन के रूप में जला सकती है। बहुत बढ़िया अट्रैक्टिव लुक देगी ये ट्रैक्टर को। और देखें तो दोस्तों इसका फ्रंट एक्सल जो है फोर व्हील ड्राइव का मिल जाता है, काफ़ी हैवी ड्यूटी फ्रंट एक्सल मिलेगा। आगे आपको वजन मिल जाता है, वेट्स अस्सी किलो का वेट्स आपको सामने मिल जाता है ट्रैक्टर में, जो कि बहुत बढ़िया है दोस्तों। और यहाँ पर आपको टो हुक भी मिल जाता है इस वेट में ही अटैच। ये देखिए फोर व्हील ड्राइव का एक्सल जो है बहुत बढ़िया दिया गया है, बहुत बढ़िया फोर व्हील ड्राइव का आपको यहाँ एक्सल मिल जाता है।
पावर स्टेयरिंग की बात करें तो पावर स्टेयरिंग मिल जाती है, डुअल एक्टिंग पावर स्टेयरिंग इस ट्रैक्टर में मिलती है। यहाँ ग्रीस पॉइंट मिल जाते हैं और काफ़ी बढ़िया जो है पावर स्टेयरिंग मिल जाती है आपको, डुअल एक्टिंग पावर स्टेयरिंग। पंद्रह स्पीड मिलती है भाई इसमें, ए बी सी यानी हाई लो मीडियम करके पंद्रह सॉरी इसमें पंद्रह स्पीड मिल जाती है। और यहाँ देखें आप तो ये फोर बाई फोर की बैजिंग, ऑयल वाटर टाइप का आपको एयर क्लीनर मिल जाएगा इस ट्रैक्टर में। Blue and black colour combination के साथ ये ट्रैक्टर आता है। और ये ट्रैक्टर दोस्त, दोस्तों ये देखें आप, बावन एच पी की कैटेगरी का ट्रैक्टर है। यहाँ पर आपको बैटरी बॉक्स मिल जाता है जो कि काफ़ी मजबूत लग रहा है देखने में ही, काफ़ी हैवी ड्यूटी बैटरी बॉक्स बनाया गया है इस ट्रैक्टर का। प्लेटफॉर्म भी काफ़ी शानदार मिल जाता है इस ट्रैक्टर का, देखें आप तो प्लेटफॉर्म भी शानदार इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। ये देखें तो ये देखिए काफ़ी शानदार जो है इस ट्रैक्टर का प्लेटफॉर्म वगैरह बनाए गए हैं। इसमें आगे के टायर देखें तो एम आर एफ के मिल जाते हैं आठ पाँच बीस के, आठ पाँच बीस के काफ़ी बड़े टायर जो हैं आगे के मिल जाते हैं आपको। और पीछे के टायर भी एम आर एफ के मिल जाते हैं इस ट्रैक्टर में। ये देखें प्लेटफॉर्म को देखें, काफ़ी चौड़ा सा प्लेटफॉर्म मिल जाता है, आप आसानी से चढ़ो उतरो, कोई दिक्कत नहीं। हीटिंग गार्ड आपको इधर साइड में देखने को मिलते हैं, ये जिससे आपको जो है इंजन की गर्मी ड्राइवर के जो चालक होता है उसके पैरों तक नहीं पहुंचेगी, यानी आराम से चलाएगा। डुअल क्लेज इस ट्रैक्टर में मिल जाती है, ये मेन क्लेज आपको मिल जाती है, साथ ही पीटीओ क्लेज लीवर इधर साइड में मिल जाता है। ये आपका पीटीओ लीवर मिल जाता है, यहाँ से आपको पाँच सौ चालीस आरपीएम मिल जाती है। और ये देखें आप पीटीओ लीवर इधर आपको देखने को मिल रहा है। साथ ही इसमें दोस्तों ये पीटीओ लीवर है आपका, और ये आपके मेन गियर लीवर हो गया। ये आपको पीटीए क्लेज हो गई, ये वाली पीली वाली पीटीओ क्लेज हो गई, और ये जो ऑरेंज आपको दिख रहा है थोड़ा, ये आपका मेन गियर लीवर है, जिसमें आपको हाई लो मीडियम करके गियर मिल जाता है। और ये देखिए प्रॉपर सिंक्रोमैक्स टाइप का आपको साइड शिफ्ट गियर बॉक्स इस ट्रैक्टर में देखने को मिलता है। और यहाँ भाई इस ट्रैक्टर में एक और शानदार चीज़ बनाई गई है कि यहाँ पर आप साउंड इसमें अटैच कर सकते हैं, यानी बाकी आप ट्रैक्टर लेते थे साइडों में भैया डिग्गा लगा के घूम रहे हो, साउंड साउंड फिट कराने, अगर कोई म्यूजिक का शौकीन है तो भाई साउंड फिट कराने के लिए अलग व्यवस्था देखो, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, इसमें अलग से व्यवस्था दी गई है। यहाँ पर high low medium gear box का लीवर ये रहा, ये आपका पीटीओ के लिए लीवर हो गया। यहाँ पर ये पीटीओ के लिए लीवर, यहाँ से आपको जो है 540 चक्कर या रिवर्स पीटीओ आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। और यहाँ पर जो है आपका जो आपको फोर व्हील ड्राइव का लीवर मिल जाता है, इसको टू व्हील ड्राइव से फोर व्हील ड्राइव में कन्वर्ट करना तो ये लीवर आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी शानदार रहने वाला है। यहाँ पर आपको पोजीशन लीवर मिल जाते हैं, left position lever, DCPC lever आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं। और ये आपका मेन गियर लीवर हो गया, जिसमें आपको चार गियर मिलते हैं और रिवर्स गियर भी इधर ही मिल जाता है।
यानी आपको जो है बारह फॉरवर्ड में और तीन रिवर्स में गियर आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। ये देखिए, ये आपका जो है ब्रेक लॉक मिल जाता है, यहाँ पार्किंग लॉक जो बोलते हैं जिसको, और ये आपका लिफ्ट लॉक मिल जाता है इधर, ठीक है। और ये देखिए साउंड सिस्टम का वाला, साउंड वाला सिस्टम बहुत अच्छा लगा इस ट्रैक्टर में भाई, आप अलग से मतलब साउंड लगा सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, कहीं जगह स्पेस ढूँढने की ज़रूरत नहीं है। इंडिया की नंबर वन सेंसी लिफ्ट इस ट्रैक्टर में आपको देखने को मिलती है, यानी नंबर वन लिफ्ट इस ट्रैक्टर की आपको दी जाएगी इस ट्रैक्टर में। और ये देखिए मडगार्ड भी काफ़ी खूबसूरत बनाए गए हैं, इंडिकेटर भी काफ़ी बढ़िया बनाए गए हैं इस ट्रैक्टर के। ट्रैक्टर बहुत बढ़िया है, स्टीयरिंग व्हील छोटा सा मिल जाता है, कार जैसा बढ़िया आपको जो है एरोडायनेमिक शेप का मिल जाता है। और दोस्तों इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर को देखें तो एनालॉग प्लस डिजिटल दोनों का कॉम्बिनेशन करके जो है आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बना के दिया गया है इस ट्रैक्टर में। और इस ट्रैक्टर में पचपन से साठ लीटर का डीजल टैंक मिल जाता है। ये आपको कंट्रोल लीवर मिल जाते हैं, लाइट वगैरह कंट्रोल लीवर। स्टिकर भी काफ़ी बढ़िया जो है हैवी ड्यूटी स्टिकर लगाए गए हैं, काफ़ी मजबूत वाले, जो मतलब इनको जल्दी से थ्री डी टाइप के जो है स्टिकर दिए गए हैं इस ट्रैक्टर में, जो जल्दी से गंदे नहीं होंगे या धूप से ख़राब नहीं होंगे। इस ट्रैक्टर का कलर भी बहुत बढ़िया आता है दोस्तों। जो यूरो मॉडल आ रहे हैं इनके कलर की भाई एक खासियत है कि इनमें थोड़ी ब्राइटनेस आती है, साथ ही इनके कलर की जो है टाइम लाइफ टाइम भी बहुत बढ़िया मानी जाती है। इस ट्रैक्टर में जो दोस्तों आपको बॉस कंपनी का इनलाइन फ्यूल पंप आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी शानदार रहने वाला है। बॉस कंपनी का इनलाइन फ्यूल पंप बावन एच पी का इंजन मिल जाता है, जो कि उनतीस सौ बत्तीस सीसी का रहता है। दो हज़ार इंजन रेटेड आरपीएम पर मैक्सिमम पावर जनरेट करके देगा जो। ये देखिए, ये टूल बॉक्स आपको इधर देखने को मिल जाता है और डायरेक्ट इंजेक्शन डीजल इंजन इस ट्रैक्टर में मिलता है भाई। और इस ट्रैक्टर की दोस्तों बात करें तो बात बात ही बात करें भाई, ऑल ब्रेक आपको देखने को मिल जाते हैं इस ट्रैक्टर में। बावन एचपी का ट्रैक्टर है, काफ़ी मजबूत ट्रैक्टर है। और डीजल खपत की बात करें तो भाई डीजल खपत बाकी जो कंपनियों को मैं बोल रहा हूँ, बाकी जो कंपनियों को बावन एचपी के ट्रैक्टर मान लो, पचपन एचपी के ट्रैक्टर मान लो, उनसे इसकी डीजल खपत कई गुना कम रहने वाली है। आप कैसे भी इसको टेस्ट कर लेना। और ये आपको पीछे रिफ्लेक्टर मिल जाता है सीट के पीछे। यहाँ पर आपको बोतल रखने के लिए बोतल होल्डर दिया गया है और ये रिफ्लेक्टर दिया गया है। और यहाँ देखें आप तो यहाँ 12 वोल्ट की सॉकेट मिल जाती है। आप किसी भी इम्प्लीमेंट को चला रहे हैं तो उस तक लाइट पहुँचाने के लिए, अंधेरे में चला रहे हो, रात में चला रहे हो तो यहाँ डबल डिस्ट्रीब्यूटर बल्ब मिल जाते हैं। यानी आप किसी भी इम्प्लीमेंट को चलाइए भाई, पलटी प्लाऊ वगैरह किसी को भी चलाइए, आसानी से आप इस पर चला सकते हो। ये इनका लीवर मिल जाता है। ये देखिए, ये अलग से लीवर दिया गया है। बाकी ट्रैक्टरों में लगवाओ भाई अलग से, लेकिन अब ऐसा नहीं है, कंपनी फिट करके दे रही है। ये पीटीओ मिल जाता है इस ट्रैक्टर में, पीटीओ भी काफ़ी शानदार इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। इस ट्रैक्टर में 540 चक्कर वाला पीटीओ मिलता है आपको।
जो कि दोस्तों होने वाला है आपका चालीस एचपी का। चालीस एचपी का पीटीओ मिल जाता है। साथ ही इस ट्रैक्टर की हम लिफ्ट की बात कर लेते हैं तो दोस्तों इस ट्रैक्टर में आपको मिलती है 2000 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी, जो कि काफ़ी शानदार है। इंडिया की नंबर वन सेंसी लिफ्ट इस ट्रैक्टर में मिल जाती है। पीछे के एमआरएफ के टायर आपको देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी शानदार रहने वाले हैं। सोलह के और चौदह के दोनों प्रकार के टायर इस ट्रैक्टर में मिलते हैं दोस्तों। ट्रैक्टर बहुत शानदार जानदार रहने वाला है दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को यार लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, क्योंकि ना तो सब्सक्राइब करने में पैसा लगता है ना लाइक करने में। तो भाई ज़रूर कर लाइक कर दीजिए यार, सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये वीडियो हमने शूट की है गुना के फार्म ट्रक शोरूम पे।